कि आज मैं इंवर्स टिवर्ण अठील फंक्षन के प्रोपर्टी बेस कुछ इंपोडेट्ट कोश्चन लिया है उसको सॉल्ब करेंगा तो आई रहते हैं कोश्चन नंबर वन का वन में दिया हुआ है कि साइन इंवर्स इसका हमको भेलूपा इंखाना है इसमें एक प्रोपर्टी होता है कि साइन इंवर्स साइन 3 далее एकवलिटू थीडा ही अ और हम लोग यह भी जाते हैं कि sin inverse का principle value होता है minus pi by 2 से pi by 2 के बीच में होता है minus pi by 2 से pi by 2 तक होता है तो इसमें हम लोग क्या लिएंगे sin inverse sin theta equal to theta मतलब क्या होता है? pi by 3 which belongs to minus pi by 2 to pi by 2 मतलब क्या है pi by 3 इसी range में belong करेगा तो इसका answer जा होगा? pi by 3 ठीक है next question जो है वो है cos inverse 7 pi by 6 इसमें की formula होता है cos inverse cos theta equal to theta और इसका हमें लोग क्या होता है? arrange होता था minus pi by 2 से pi by 2 लेकिन cos में होता है 0 से pi 0 से pi के बीच में arrange होता है तो अगर यह मैं बोलूँगा की cos inverse cos inverse cos cos 7 pi by 6 ठीक है? cos inverse cos 7 pi by 6 7 pi by 6 note belongs to 0 to 5 तो इसको हम लोग को change करना होगा cos inverse cos 2 pi minus 5 pi by 6 और लोग चान्ते है की cos 2 pi minus theta equal to क्या होता है? cos theta यह यह सकेंड पार्ड़न में बोलाईस होता है यह सकेंड पार्ड़न में बोलाईस होता है 5 pi by 6 इसको बोलाईस होता है 0 to 5 इसकेंड यह इसकेंड आएस ठीक है आएस अब लोग next question देख चाहिए next question पूर रहा है sin inverse sorry, sin third question है sin cos inverse 3 by 5 इसको solution करनी के लिए हम लोग let cos inverse 3 by 5 equal to हो लोग इसको theta दे रहा है तो यह क्या हो जागा cos theta equal to इसको इसको इसा shift करने तो cos theta जागा और इसको अदर हम क्योंकि हम जानते हैं कि sin inverse sin theta equal to theta होता है तो इस cos inverse को का लिए हम sin inverse मिले ले है इसको ज़स्ट अपोजिक भी होता है sin into sin inverse theta equal to theta इसको बोग sin theta पहले निकाल दे तो sin theta equal to under root 1 minus cos square theta पर्मुला होता है तो under root 1 by 1 minus cos का बेल क्या 3, 3 का इस पार 9 by 25 यानि हो जागा 25 minus 9 by 25 यानि under root 16 by 25 equal to 4 by 5 ठीक है तो theta equal to इसको जागा sin inverse 4 by 5 इसको अगर मैं इहां put कर दूँगा योपी इसको theta लिया था cos inverse को theta तो इसके क्या बन गया था sin theta तो theta के value या था sin into sin inverse 4 by 5 हम लोग इस फर्मुला जानते हैं sin into sin inverse theta ये property of inverse इस पर्मुला है equal to theta ये भी फर्मुला है तो क्या हो जागा sin inverse sin theta इस पार इस पार पर्मुला क्या मैं जागा 4 by 5 मतलब इसका value क्या हो जागा 4 by 5 यह answer ठीक है अड़ी अब उनोग सकेंड में देख़्ेंगे सकेंड को कैसे सुलप करेंगे सकेंड कोश्चन कोश्चन सकेंड रोवन है 10 inverse 3 5 by 4 plus 10 inverse 3 by 5 minus 10 inverse 8 by 19 इसको उनोगो प्रूब करना है प्रूब ठीक है इसको solution करते हैं एक पर्मुला जानते हैं 10 inverse x plus 10 inverse y equal to 10 inverse x plus y by 1 minus xy इसमें condition क्या है कि इस xy you had less than 1 दोनों को प्रूड़क करेंगे ठीका को तो यहां पर यह काम कर रहेंटी सबसे पहले हैं इन दोनों को हम फस्टू को सब्रेट कर रहे हैं एक साथ में और 10 inverse 8 by 90 अभी नहीं यह दोनों को पहले हम सौब कर रहे हैं तो इसको इसमें हम लोग फीर कॉंसेट लगा रहे हैं तो क्या हो जागा 10 inverse x plus y मतलब x के है 3 by 4 y के है 3 by 5 divided by 1 minus 3 by 4 into 3 by 5 ठीक है minus वह जागा 10 inverse 8 by 90 अब इसको simplify करेंगे तो क्या होगा 20 LC हम लेंगे तो यह हो जागा 5 times मेजागा 15 plus 4 times मेजागा 12 यहापी करेंगे तो यह 1 by 1 20 minus 9 यह जागा 10 inverse 8 by 90 यह 10 inverse यह जागा 27 by 11 minus 10 inverse 8 by 10 inverse यहापी भी एक हमा यह जागा ने प्रोपर्टी यूज होगा यह 10 inverse x minus 10 inverse y equal to 10 inverse x minus y by 1 plus xy यहापी इस प्रोपर्टी यूज करेंगे तो जागा 10 inverse 27 by 11 minus 8 by 90 अब इसको हम सिंप्लिफाई करेंगे इसको सिंप्लिफाई करेंगे तो इसको पूरे सिंप्लिफाई करने के बाद 1 हाइदा यहापे यही हमको प्रूब करना था, ठीक है, और यह हम दो इसका 2 का 2 देखिंगे, 2 का 2, 2 का 2 कोशन, यह कोशन, 2 का 2, कोशन है, टान इंवर्स, अंडरूख 1-cosx by 1 plus cosx equal to xy, यह प्रूप करना है, ठीक है, हम लोग जानते हैं, टान इंवर्स, 1-cos theta equal to 2 sin square theta by 2, और 1 plus cos theta है, 2 cos square theta by 2, 2 sin square theta by 2, 2 cos square theta by 2, 2, 2 कैंशी, टान इंवर्स, अंडरूख sin by cos क्या होगा, टान स्कार theta by 2, इस फार केंशी, टान इंवर्स क्या होगा, स्वर्स, थीटा क्या होगा, टान इंवर्स, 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 टान 2 का 3 कॉसचन बढ़ा है क twe inverse under root under root 1 plus x minus under root 1 minus x under root 1 plus x plus under root 1 minus x equal to 5 by 4 minus 1 by 2 cos invert x एक कोशन को सब्सक्राइब करना होगा, ऐसा क्या पूट करेंगी, टैन इंवर्स टैन थीटा के फॉर्मेट में आ जाया है, और हो लोग उसको सिंप्रिफाइब कर पाया है, तो हम लोग लेट नहीं है, कि एक्स इक्वाल टू कॉस तू थीटा, और यू थीटा एक fatto को सब्सक्राइब कर दो टो टो को सिंप्रिफाइब, और टता इक्वाल टो क्या मैं जाया कर दोक्या से, इसे हो हम लोग सब्च्ए नहीं होग, टैन आ पर बू सू known का कीwn अब गजै को बिदा संद llू पंद रूट तीटा, और तीटा का 7cus2 बिदा, औ under root 1 minus cos 2 theta, ठीक है, हम दो जाते ही एक फर्मूला कि 1 plus cos 2 theta एक वल्ट होता है 2 cos square theta, 1 minus cos 2 theta का फर्मूला होता है 2 sin square theta, ठीक है, यहाँ पे पुटकर्ण में यह होगा, under root 2 cos square theta plus 2, यहाँ पे minus है, ठीक है, under root 2 sin square theta, divided by under root 2 cos square theta, 2 cos square theta, मैट पलस under root 2 sin square theta, tan inverse, under root 2 common उपर से भी लेते हैं, तो यह होजागा, बचेका, cos square theta, और यहाँ पे गा, sin square theta, इंचे भी under root 2 common लेंगे, यहाँ पे पे गा, under root cos square theta, पलस under root sin square theta, ठीक है, root 2, root 2 cancel है, और square root भी cancel होगा, तो यहाँ लेटर और यहाँ लेटर और यहाँ लेटर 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 लेटर, tan inverse, यहाँ पे चाहाँ, क्या, cos theta minus sin theta, by cos theta plus sin theta, ठीक है, हम एक फर्मूला जानते हैं, एलवल्ट में देखा होगा, आप लोग, cos theta minus sin theta, by cos theta plus sin theta, इकोल टो होता है, tan phi by 4 minus theta, ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा, tan inverse tan phi by 4 minus theta, तो tan inverse tan theta, tan inverse tan theta इक होड़ो क्या होता है, theta, theta की जाएगा पर क्या है, by by 4 minus theta, और यह theta को अभी लूग हमारा यहाँ जोगा है, यह इसको हम यहाँ पे पूट करेंगे, ठीक हो जाएगा, by by 4 minus 1 by 2, cos inverse x, उनको यहाँ परोग करना था, ठीक है, आई हम दो 2 का 4 कोशन देख रहे है, 2 का 4, 2 का 4, 2 का 4, तो अब भा है, प्रूब दाट, 9 by by 8 minus 9 by 4, sin inverse, 1 by sin inverse, 1 by 3, equal to 9 by 4, sin inverse, 2 root 2 by 3, ठीक है, यह LHS से हो, यह LHS से हो, बोगो LHS से चलते हैं, इसको में ब्लोग क्या करते हैं, यहाँ से यहाँ तक में 9 by by 4 को ब्लोग को मल लिया था, तो क्या बचेगा, हमको 9 by 4 को मल लिया था, ठीक है, तो क्या बचेगा, पाई बचेगा, माइनस 9 by 4 को मल लिया है, sin inverse, 1 by 3, ठीक है, LHS से चलते हो, यह LHS से चलते हो, यह LHS को प्रूट करना है, एक फर्मूला आता है, कि sin inverse theta, plus cos inverse theta equal to pi by 2, तो क्या होगा, cos inverse theta equal to, क्या हो जागा, pi by 2 minus, अगर इसको बचेगा, pi by 2 minus sin inverse theta, कि क्या है, तो pi by 2 minus sin inverse theta, क्या हो जागा, cos inverse theta, तो pi by 2 minus sin inverse theta, cos inverse theta, मैं तो क्या हो जागा, cos inverse theta, into cos inverse theta, theta के जागा, 1 by 3, ठीक है, अब यहांपे हमको sin inverse के दम्मे करना है, तो एक और फर्मूला होता है, cos inverse theta equal to sin inverse under root 1 minus x square, यह भी एक फर्मूला होता है, तो इसको हम कॉस को, किसमे sin के दम्मे करता है, तो sin inverse under root 1 minus x square, तो क्या हो जागा, 1 by 3 square, 1 square square 1, 3 square square 9, अब जागा, तो क्या हो जागा, 9 by 4, into sin inverse, क्या हो जागा, 9 minus 1 by 9, 9 by 4, sin inverse, 8, तो 8 तक्या दिखता है, 2 root 2, और 9 तक्या दिखता है, question number 3, question number 3 का 1 है, तो जागा कि, if sin into sin inverse 1 by 5 plus cos inverse x equal to 1, तो x का value बताई है, क्या हो जागा, solopur x, solopur x, ठीक है, sin को सबसे के लेजर shift करेंगे, तो क्या हो जागा, sin inverse 1 by 5 plus cos inverse x equal to sin inverse 1, ठीक है, sin inverse 1, sin inverse 1 by 5 को जागा, तो जागा, तो जागा, cos inverse x, वेसको जागा, जागा, क्या क्या होता है ? उन किसका होता है ? sin π2 का , sin π2 का इसको अगर हम आशे लिखेंगे sin π2 minus sin sin vice comedy क्या होगे ? cos inverse x equal to e sin sin theta equal to theta π2 minus sin inverse of 1 by 5 अभी हमने बताया करूं कि sin inverse pi by 2 minus sin inverse theta इकोल तो बता है cos inverse theta यह फर्मुला है तो pi by 2 minus sin inverse theta इकोल to cos inverse theta तेक्या बजागा cos inverse x equal to क्या cos inverse 1 by 5 cos inverse cos inverse can see x equal to 1 by 5 यह एंसर इक्या अई है बुम्लो next question देखते है question 2 3 का 2 2 में दिया पार है 2 tan inverse cos x equal to tan inverse 2 cos x ठीक्या इसमें बता है हम लोग क्या करेंगे एक फर्मुला होता है कि 2 tan inverse x equal to tan inverse 2 x by 1 minus x square एक फर्मुला होता है तो इसको हम लोग 2 tan inverse x को इस हमें पर लेकन बढ़खते हैं क्या होजाएदा tan inverse x, x के देखर करता है cos x 2 cos x by 1 minus cos square x equal to tan inverse 2 cos x tan inverse tan inverse कैंसे करता है तो क्या होजाएदा 2 cos x by 1 minus cos square x sin x square x होता है equal to 2 क्या होजाएदा cos x को बढ़ए कोस बैसान इकोंट को सुग्से आ रिगने कॉस में केंजा है ? कॉस कोषलते हैं Q3, what are tan inverse 2x plus tan inverse 3x equal to piy for x-point? एक फर्मुला हम जामते हैं कि tan inverse x plus tan inverse y equal to tan inverse x plus y by 1-xy. यह फर्मुला को यूज कर रहें यहापे, तो क्या होगा? इतना रिया होगा है, इतना हम इसको convert कर चाकते हैं. tan inverse 2x plus 3x by 1-2x into 3x equal to piy by 4. tan inverse को इधर shift करेंगे, तो इसको इधर shift कर रहें, और यह जाएगा 3 of 2, 5x by 1-3 to 6x square. और इधर जाएगा, तो क्या होगा 10 5 by 4, inverse में इधर जाएगा, तो 10 5 by 4 बन जाएगा, तो 5x equal to 1-6x square, equal to 10 5 by 4 कदलू 1 बन जाएगा. अब यहाँ से हम इसको cross into करेंगे, तो क्या होगा? 5x equal to 1-6x square, इसको इधर shift करेंगे, तो क्या होगा, minus देधर आएगा, तो plus 6x square, यह पहले से plus में 5x, और यह आजएगा इधा, तो minus equal to 0. ठीक है, तो क्या है, अब यह पहले से करेंगे, तो 6x square plus 6x minus x minus 1 equal to 0. 6x common, क्या होगा, x plus 1 minus 1 बन जाएगा, x plus 1 equal to 0. x plus 1 common बन जाएगा, तो क्या होगा, 6x minus 1 equal to 0. x plus 1 equal to 0, और बन 6x minus 1 equal to 0. x equal to minus 1, 6x equal to whatever 1, x equal to 1 by 6. अगरी x square minus 1 अगरी हागो पर जाएगा, तो यह negative हो जागा, अलेक्स, जो कि यह जोगा, satisfied में करेगा, x square minus 1 by 6, यह आजएगा, अगरी लास्ट कोर्चन, लास्ट कोर्चन की इसी फर्मूला, बेस्ट, इसी तरसे सोरु करेंगे, तो यह लास्ट कोर्चन सोरु करेंगे, तो tan inverse x minus 1 by x minus 2, tan inverse x plus 1 by x plus 2 equal to y by 4, अभी जो फर्मूला गना है, तो यह लास्ट कोर्चन, इसी तरसे सोरु करेंगे, तो tan inverse x plus tan inverse y equal to tan inverse x plus y by 1 minus xy, तो यह लास्ट कोर्चन, यह लास्ट कोर्चन, यह जाएगा, tan inverse x minus 1 by x minus 2 plus x plus 1 by x plus 2 divided by 1 by 1 minus x minus 1 x minus 2 into x minus plus 1 into x plus 2 equal to y by 5 by 4, जो यह लास्ट काता है, और यह लास्ट कोर्चन, इसी तरसे सोरु कोर्चन, इसी तरसे सोरु कोर्चन, इसी तरसे सोर। x-2 x-2 cancels , x-1 into x-2 को जाएंगा और x-2 cancels , kya माँ जाएंगा , x-1 into x-2 ठीक है , अभी इनी चे में देखता है , kya होगा , x-2 into x-2 kya होगा , x-2 into x-2 minus kya होगा , x-1 into x-1 equal to 105-4 , इसा सिंवस न जाएंग theo 105-4 , इसका विलू 1 होता ये और ये cancel होगा, और इसको multiply करें, तो यह बज़ाएगा, x², इसको multiply करें, x², plus 2x, x², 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 2x, minus x, minus 2, ठॱ्याएगा, ठीक है, ठीक है, तो a²-b² होगा, यहाँ भी ब्लस बन जाएगा यह और यह कैंसी और यहाँ पे भी कैंसील होगा 2x 2x कैंसील x और x कैंसील इकवल तो यहाँ पे 1 है x² x², 2x² माइनस 2, माइनस 2, माइनस 4 यह बाइटर भई क्या होगे माइनस 3, इकवल तो 1 ठीक है, अब इसको हम क्या करेंगے, 2x² माइनस 4, से क्रॉस इंटर करेंकर की होगे –3, इसको सिटकर हेंगे तो क्या होगे –3 ब्लस 4, माइनस 3ous 4 एकवल तो क्या होगे 1 होगे, और x² इकवल तो होगे 1 by 2 और x इकवल तो होगे क्या, प्लस माइनस मन बयांग रूट, लेग इसका और समोगा, टेका है